Good morning childrens. How are you? I hope you all are fine. In last class we learn about our sense organs. तो पहले हम वो रिवाइज करेंगे, फिर आज का चैप्टर स्टार्ट करेंगे। तो बताओ फाइव सेंस ऑर्गन्स कौन कौन से थे? They are eyes, ears, nose, tongue and skin. So first point, eyes. We can see from our eyes. हम आंखों से आसपास की चीजें देख सकते हैं। Second point, ears. We can hear sound from our ears. हम अपने कानों से सुनते हैं। Third point, nose. We can smell from our nose. हम अपने नाक से सूंघते हैं। Fourth point, tongue. We can taste food from tongue. हम अपनी जीभ से खाना टेस्ट कर सकते हैं। Fifth point, skin. We can feel the touch from skin. हम अपनी स्किन से किसी का छूना फील कर सकते हैं। तो ये हमारा सेंस ऑर्गन का रिवीजन कंप्लीट हुआ। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको यह सब इजीली समझ में आ गया होगा। Now let's start new lesson. Lesson 3, looking after my body. इस लेसन में हम पढ़ेंगे कि हम अपनी बॉडी की देखभाल यानी साफ सफाई कैसे करते हैं। तो हम शुरू करते हैं। I take good care of my body. इस लेसन में बच्चा बता रहा है कि मैं अपनी बॉडी का ध्यान रखता हूँ। I follow good habits to stay healthy. मैं स्वस्थ रहने के लिए, मतलब हेल्दी रहने के लिए अच्छी आदतों का पालन करता हूँ। Some of the good habits I follow are. कुछ अच्छी आदतें जिन्हें मैं फॉलो करता हूँ वो है I get up early every day. मैं रोज़ सुबह जल्दी उठता हूँ। I brush my teeth in the morning and at night. मैं सुबह और रात को अपने दांत ब्रश करता हूँ।
आपको पता है ना, हमें दिन में दो बार ब्रश करना चाहिए ताकि हमारे दांतों में जर्म्स ना हो। I take a bath daily to keep my body clean. इसमें बच्चा बता रहा है कि मैं अपनी बॉडी साफ रखने के लिए रोज़ नहाता हूँ। I wipe my body with a clean towel after taking bath. Wipe means पोंछना, टॉवल मीन्स तौलिया। मैं नहाने के बाद अपनी बॉडी साफ तौलिए से पोंछता हूँ। I comb my hair daily. Comb means कंघा। मैं रोज़ अपने बालों पर कंघा करता हूँ, मतलब मैं रोज़ अपने बाल कंघे से बनाता हूँ। I oil and wash it with shampoo two times in a week. मैं हफ्ते में दो बार तेल लगाकर शैम्पू करता हूँ। Dirty hair can get lice. गंदे बालों में जुएं हो जाती हैं। I wash my hands before and after eating my meals. Meals मतलब खाना। इसमें बच्चा कह रहा है कि मैं खाना खाने से पहले और बाद में हाथ धोता हूँ। आपको पता होगा ना कि हम जब भी खाना खाते हैं पहले हैंड वॉश करते हैं, नहीं तो गंदे हाथों से सब जर्म्स हमारे मुंह में जाते हैं। तो चिल्ड्रंस, आपको समझ आया कि हम अपनी बॉडी की देखभाल कैसे करते हैं? अब आपको ये सब रीड करना है। इसके आगे का लेसन हम नेक्स्ट वीडियो में मीन्स नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे।
Thank you. Have a nice day.